चलो भाई उतर गए बिना गिरे बिना हाथ पर टूटे वहाँ से उपर से अब चल दिये नीचे के तरफ अभी हम लोग जाएंगे काशिद बीच and we explore थोड़ा बहुत काशिद जितना हो सके उतना पॉसिबल रास्ते में हैं और उसके बाद then as soon as possible we have to go to our hotel या फिर homestay बोल सकत यहीं से दिखा देता हूं because यही है कॉरले बीच यहां से शुरू होता है जो सेंड वाला पॉर्शन है यहां से शुरू होता है और वहां तक कॉरले बीच है तो यहां पे ज्यादा फिशर्मेन जो फिशिंग करने के लिए आते वो लोग ही रहते हैं जादा अगर आप कर सकते हो लेकिन यहां पे पत्थर है पूरा का पूरा पत्थर है तो वो आपको कभी भी जखम पोचा सकता है अगर आप थोड़ा भी अगर केरलेसनेस दिखाए आप समंदर में तो यहां पे आप दो देखोगे तो लोग सुखा मच्छी जो रहता है जिंगा बोलते हैं क् सुखी हुए मच्छी उसको दूप में ड्राई करके यह बोरी में भरा जा रहा है और फिर यह मार्केट में जाता है बिकने के लिए तो यह है वो गाउं जो पॉर्टुगीस लोग रहते हैं अभी तो जैसे बता रहते तो अभी तो काफी मतलब मिक्स लोग भी रहते हैं मह कुछ आरश नहीं दिखेगा तो इस इस विलेज वेर पॉर्टुगीज कुछ पॉर्टुगीज चले गये कुछ पॉर्टुगीज यहां पे है तो जो यहां पे है वो यहां बस गया है तो अभी अम लोग निकल चुके है और कोर्लाई से काशिद है 10 किलोमिटर जो की प्रब्लम नहीं आपको चोटे मोटे घर वगयरा दिखते रहेंगे लेकिन रात को यह सब समझ में नहीं आता है क्योंकि जो लोग यह से रोज ट्रावल करते उनको पता है कि आगे कितने धूर पर घर अगे कितने घर नहीं है जैसे यह जो कभी कभार आते हैं उनको पता नहीं रहता है उनके लिए जंगल ही है सामने अभी समंदर का बहुत अच्छा विव आता है यहां से तो अगर आप देखा जाए तो अलिबाग से जब से हम निकलते हैं तब सही समंदर हमारे साथ साथ चलते रहता है लेकिन कोलाई वाला जो बीच है वहां का अगर आप गाउं का अंधर रास्ता ले लिए तो वहां ऐसे देखते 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 जा सकते हो ये दाहिए तो यह ही है वह करलाई वाला जो रोघающ लोग बीच या फिर कास्षिन रोग बीच बहुत बहुत inflict यह भी है यह भी एक पैच है जो आप बहुत आच करोगे अगर आप बाइक से आ रहे हैं या फिर कार से दिख रहे हैं वो भी पूरा एकदम लश्क ग्रीन हो जाता पेड़ लंबे-लंबे यह खुबसूरत लग रहे हैं और काशिद बीच काशिद हमारा हो गया शुरू यहां से काशिद यह देखिए काशिद का यहां से बजार पूरा शुरू हो जाता है मेला दुकान उकान आप गाड़ी यहां पर पाक कर सकते हो कपड़े उपड़े खरीद सकते हो जो भी खरीदना है एक्छली देखा जाए तो इन सब अभी तक हमने जितने बीच किये उसमें से सबसे मार्केट वगेरा काशिद में दीख रहा है भीड भी बहुत है गाड़िया तो मतलब सुबह सुबह हमें लगा था कि भीड कम रहेगी लेकिन भीड़ बढ़ गई है कहां से जा सकते कहीं से भी जा सकते शायद तो गाड़ी करते यहां पर पार्क क्या यहां पर आगया तो फिर तो दुकान के पास ही लगा देते हैं हम लोगों तो थोड़े दिर के लिए जाना है चलो तो यहां पर किदर भी लगा देते हैं उसके बाद बीच पर जाते हैं और घूम के आते हैं यह देख लो भाई सबसे फेमस बीच सबसे ज्यादा लोग इस बेल्ट में यहीं पर आते काशिद बीच उसका कारण क्या है उसका कारण है यह रेट पूरा सफेद बिल्कुल भी मिट्वी नहीं और यहां पर एक्टिव स्पोर्स भी होता है नहीं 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 क्या कितना राउंड रहते है एकड़े हम अधर चैसना यहां पेड़ा सबसे कि के इन अढ़ यहां पर वटर शोंड और बहुत होता है जेट्की वेडर भी हो रहे है यह आपे क्राउट कर समझ में आ जायएगा कि यह कितना इय। यहां पे सेंड देखिए बिल्कुल भी मिट्टी नहीं है अभी हम लग जा रहे हैं थोड़ा पानी में क्योंकि आज चपल पहन के आए तो पानी में जा सकते हैं और यह बीच मस्त है मुझे लगता है इधर तक पानी नहीं आता है यहां तक ही आके रुख जाता है जो कल से जो ट्रेवल कर रहे हैं उतने में सबसे जादा लोग हमको यहां पर ही दिखें अभी थोड़ा पानी के अंदर जाते हैं पांच मिनिट के लिए बिकोज आज तो चपल पहने जा भी सकते बाई सब आप तो नहीं जा सकते मैं तो जा किया आता हूं यह पूरा का पूरा टाइम नहीं मिलने वाला है पानी में जाने का विकोज आपत से राइडिंग यह पहन लेंगे और फिर काम कतब यहां पे पानी देखिए पूरा ट्रांस्पेरेंट है पानी अगर लहर आ रहा है अगर आप देख पाओगे यह क्यों यहां पे लोग इतने जादा है यह इसक जब तक पीछे का पानी आता नहीं है यह देखिए पुरा शेल वगेरा सब कुस दिखने लगा है टाइड भी मतलब उतना जादा नहीं है बड़ अच्छा है मतलब खेलने लाइक टाइड है बहुत उम्दा नहीं मस्त खाने पीने के लिए भी पूरा बना हुआ है यहां प हुआ समंदर का नजयी भी हो जाएगा टाइम भी इसपेंट हो जाएगा समंधर के किनारे और यहीं पर नास्ता भी हमने उटर किया है वड़ा पाऊ मिसल पाऊ इसके बार दिखेंगे और क्या क्या खाला है नारियोपनी के बाद अंदर जाएगा चाय जो की दो दीन से मिल तो फिर उसके बात फिर यृणा शरीर वाल जो इंजिन वा पड़ेगा। ये आगे हुआ साब हमारा जाय आगे मिश्यल्पाओ और वडबंए। ये आके हमारा क्विश्च नास्ता खितान ऑभी तक वेट रहे हैं , मीश्यल्पाओ। अब तक लिक्वीट है अंदर जाना बागी है चलो बाई यहां से निकलते अब यहां से 8 km है हमारा होटल और 8 km के लिए टाइम दिखा रहा है 11 मिनट तो वहां पे जल्दी से जल्दी भागते हैं इधर है जल्दी से जल्दी होटल में भागते हैं चेक आउट करते हैं क्योंकि नहाना वहाना भी है फ्रेस भी होना अगर बाई चंस कोई आगया होगा जिनको रूम चाहिए रहेगा जिन्होंने बुक्किया होगा तो फिर थोड़ा सा इश्यू हो सकता है बट अभी तक तो क कोई आगया होगा चेकिंग करने तो फिर थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है जो नंदगाव बीच है जहां पर हमारा होटल भी है वह दस किलो मिटर पे मतलब हमारे होटल से एक आधा डेट दो किलो मिटर आगे है और उसके लिए आपको टाइम आराम से पंदरा से अगर काशित से आप जा रहे हो तो पंदरा से बीस मिनिट लग सकते है अराम से 11.48 हम लोग एक गंटा 48 मिनिट सिर्फ 48 मिनिट लेट है जो कि हमने बताया था इनको तो हम लोग आ चुके हैं अभी पूरा यहां से समानुमान पैक करते हैं और निकलते हैं रेडी होके नंदगाव बीच क नंदग煮 मैं लोग यहां से स से अवोग लोग घाना पैक बिनिट लोग में लोग, यहां से इनको पद्शनरा करते हैं आराम से से महां से से मिनिकलते हैं लोग टोग. और रहे हो दिस समानी।